हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, 29 फरवरी को विज्ञान के पेपर में आने वाले जो सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वही क्वेश्चन आपको कराएंगे। फ्रेंड्स, यदि आप कक्षा 10 में पढ़ते हैं और 29 फरवरी का आप सभी का पेपर है तो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा, इसके बाहर एक भी क्वेश्चन आपका नहीं जाएगा। फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे विज्ञान के, रसायन विज्ञान के जितने भी महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न हैं सभी बहुविकल्पी प्रश्नों को एक वीडियो में आपको कंप्लीट करा देंगे। ये जितने भी क्वेश्चन कराएंगे हंड्रेड परसेंटेज आने वाले सभी प्रश्न हैं, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप सभी को हल कराते हैं तो आपके सामने पहला नंबर का सवाल है। फ्रेंड्स, जितने भी प्रश्न कराएंगे इनमें से आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कि आप लोगों का सैंतीस क्वेश्चन, टोटल सैंतीस क्वेश्चन कराएंगे, इस सैंतीस क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन आपके सही हुए, ठीक है। आपके सामने पहला नंबर का सवाल है कि प्रोपेनॉल है, इसमें से ऑप्शन है कि C two H five O H, C three H five O seven O H, C three H five O H और C three H six O H में प्रोपेनॉल का फार्मूला कौन सा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए प्रोपेन में क्या होता है, तो प्रोपेन में तीन कार्बन होगा, ठीक है, जब मेथेन, एथेन, ब्यूटेन, प्रोपेन, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन सही होगा कि C three H seven O H जो होता है ये प्रोपेनॉल का फार्मूला होता है, इसे आप याद रखिएगा, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, अधातु है। देखिए यहाँ पे आपका अधातु पूछा है तो पोटेशियम दिया, एल्युमिनियम दिया है, सोडियम दिया है, फ्लोरीन दिया है। तो अधातु में आपका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा याद रखिएगा जो पोटेशियम है, एल्युमिनियम है और सोडियम ये सभी धातु हैं, जबकि फ्लोरीन एक अधातु है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए कि ठंडे जल से हाइड्रोजन बनाती है, यानी ठंडे जल से हाइड्रोजन कौन बनाता है, लोहा, कॉपर, सोडियम या कार्बन, ठीक है। तो देखिए ठंडे जल से जो हाइड्रोजन बनाने का काम करेगा वो होता है सोडियम। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे एक आपको सक्रियता श्रेणी बताते हैं, इसे जरूर याद रखिएगा। देखिए काना, देखिए इसको याद रखिए काना, ठीक है, सी के एन ए का मांगे M G zinc iron H C U H G A U, ठीक है। इस तरह ये सक्रियता श्रेणी क्रम होता है। देखिए हाइड्रोजन के ऊपर जितने भी तत्व हैं ये सभी हाइड्रोजन को उसके यौगिक में से उसको विस्थापित कर देंगे, जबकि नीचे के जितने भी तत्व हैं इसके हाइड्रोजन से उस तत्व को विस्थापित नहीं करते हैं। तो इस क्रम को आप जरूर याद रखिएगा, इसमें बहुत सवाल आपसे पूछा जाता है, ठीक है।
तो यहाँ पे देखिए कैसे याद रखें, का ना का मांगे, zinc iron H C U H G A G, ऐसे याद कर लीजिएगा आप लोग, ठीक है। तो इस क्रम को जरूर याद रखिएगा। जितने भी ऊपर के तत्व है उसके यौगिक से हाइड्रोजन को विस्थापित करता है, जबकि नीचे के जो भी तत्व हैं जैसे सी यू हुआ, एच जी हुआ, ए यू हुआ, ए जी हुआ, ये चार तत्व जो होते हैं हाइड्रोजन को उसके यौगिक से विस्थापित नहीं करते हैं। तो इस क्रम को जरूर याद रखिएगा, आगे इस पे बहुत से सवाल आपको अभी कराएंगे, ठीक है। ये देखिए आपके सामने चौथा नंबर का सवाल है कि धावन सोडा का रासायनिक सूत्र है। तो धावन सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो इसका देखिए धावन सोडा का रासायनिक सूत्र होता है N A two C O three dot ten H two होता है। ये धावन सोडा का रासायनिक सूत्र होता है। इसके साथ में देखिए यहाँ पे आपको बताते हैं C A O C L two, ये ब्लीचिंग पाउडर का फार्मूला है, जबकि ये जो होता है N A S C O three ये खाने वाला सोडा का फार्मूला होता है। तो दोनों फार्मूला को यहाँ पे याद रखिएगा। अगला देखिए पांचवा नंबर का कि एक विलयन नीले लिटमस को लाल कर देता है तो क्या होगा? ठीक है, तो देखिए लाल कर देता है मतलब कि यहाँ पे एक विलयन जो होता है नीले लिटमस को लाल करने का मतलब वो विलयन कैसा होता है, अम्ल होता है, तभी वो लाल होता है, ठीक है। तो अम्ल होता है और अम्ल का पीएच मान क्या होता है, हमेशा सात से कम होता है। यहाँ सात से कम क्या है, छः दिया है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला देखिए, निम्न में से किस कार्बनिक यौगिक में कीटोन समूह उपस्थित है? देखिए कीटोन समूह का आपको सीधा ये होता है सी डबल बॉन्ड सिर्फ ओ होना चाहिए कि कीटोन समूह का जो होता है क्रियात्मक समूह होता है। चलिए ऑप्शन को देखते हैं। तो देखिए सी डबल, यहाँ पे सी डबल ओ दिया लेकिन यहाँ पे एच दिया है, तो ये सी डबल ओ एच होगा, तो ये क्रियात्मक समूह नहीं है। इसके अलावा देखिए सी डबल बॉन्ड ओ यहाँ पे दिया है, तो इसका क्रियात्मक समूह कहाँ पे है, कीटोन का क्रियात्मक समूह सी डबल बॉन्ड ओ इसमें है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जबकि अलग जो यहाँ पे है आप देख रहे हैं सी डबल ओ एच दिया है, मतलब सी एच ओ दिया है, और यहाँ पे क्या दिया है, सी डबल ओ एच दिया है। ये क्रियात्मक समूह कीटोन का नहीं है, कीटोन का जो क्रियात्मक समूह है ये है, ठीक है। अगला देखिए कार्बन परमाणु की संयोजकता कितना होता है, तो कार्बन परमाणु की संयोजकता चार होता है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न, कैल्शियम फास्फेट का सूत्र है, तो कैल्शियम फास्फेट का जो सूत्र होता है देखिए C A three P O four twice, ये होता है कैल्शियम फास्फेट का सूत्र, तो इसको याद रखिएगा। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि कैल्शियम फास्फेट का जो सूत्र होता है C A three P O four twice. अगला है कि रासायनिक समीकरण B A C L two plus H two S O four, यहाँ पे B A S O four plus two H C L बन रहा है, तो इसमें पूछ रहा है कि यहाँ पे कौन सी अभिक्रिया है। देखिए यहाँ पे तो योगात्मक अभिक्रिया है नहीं और निराकरण अभिक्रिया नहीं है, सिर्फ एक ही ऑप्शन है अवक्षेपण, यानी कि यहाँ से अवक्षेप, देखिए बी ए क्या हो रहा है, एस ओ फोर के साथ में आ जा रहा है और एच जो हो रहा है एच सी एल के साथ में, तो अवक्षेपित हो रहा है ये ना। इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि एक अवक्षेपण अभिक्रिया है। अगला देखिए दसवां नंबर का, कि प्रोपेनल है, यानी प्रोपेनल का आपको फार्मूला बताना है कि इसमें प्रोपेनल का फार्मूला कौन सा है, ठीक है। तो प्रोपेनल का जो फार्मूला है तो देखिए तो कौन सा होता है, C three H six O होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, C three H six O होता है, ठीक है। अगला देखिए आपका ग्यारह नंबर का कि धातु इसमें से बताना है कि धातु कौन सा है। देखिए बेरिलियम दिया है, मतलब ये बोरान दिया है, लिथियम दिया है, सिलिकॉन है, कार्बन है। तो यहाँ पे देखेंगे तो लिथियम क्या है आपका, एक धातु है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके साथ आप याद रखिएगा कि जो सिलिकॉन होता है एक क्या होता है, उपधातु होता है, उपधातु। सिलिकॉन पूछे तो क्या होता है, एक उपधातु होता है, जबकि कार्बन अधातु होता है, ठीक है। तो इन सभी प्रश्नों को भी साथ में याद रखिएगा। अगला देखिए कि ठंडे तनु अम्ल से हाइड्रोजन गैस बनाता है, तो कौन बनाएगा? तो अभी सक्रियता श्रेणी आपको बताए थे कि हाइड्रोजन से जो ऊपर तत्व होगा वो तत्व जो होते हैं उनके यौगिक में से हाइड्रोजन को क्या करता है, विस्थापित करता है। तो उस सक्रियता श्रेणी में देखेंगे तो जिंक क्या था, हाइड्रोजन से ऊपर, यानी कि जिंक हाइड्रोजन को विस्थापित कर देगा, तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए तेरह नंबर का कि शुद्ध जल का पीएच मान होता है, तो शुद्ध जल का पीएच मान होता है सात, इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके साथ यहाँ पे एक चीज़ बता देते हैं कि देखिए यहाँ पे सात होता है और सात से कम यहाँ जीरो आ जाता है और सात से अधिक चौदह तक जाता है। देखिए सात पे रहेगा तो ये तो होता है शुद्ध जल का पीएच मान, किसका होता है, शुद्ध जल, शुद्ध जल का पीएच मान, या इसी सात पे जो बिंदु रहता है उसे उदासीन भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है, उदासीन का पीएच मान भी सात होता है। सात से कम मान रहेगा तो अम्लीय होता है, ठीक है, सात से कम अम्ल, और सात से अधिक यदि मान रहता है तो वो क्या होता है, क्षारीय होता है। तो इस चीज़ को याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न आपका क्या है, चौदह नंबर का, कि अम्ल से हाइड्रोजन हटाने वाला धातु है, तो अम्ल से हाइड्रोजन कौन हटाएगा, तो अभी बताएँ कौन हटाएगा, जिंक, जेडियन हटाएगा। अगला देखिए प्रोपेन का सूत्र, यहाँ पे रासायनिक सूत्र पूछा है कि प्रोपेन का रासायनिक सूत्र क्या होगा, तो यहाँ पे प्रोपेन का बताना है। तो देखिए मेथेन, एथेन, ब्यूटेन, मतलब प्रोपेन ब्यूटेन होता है, तो इसके साथ में कितने कार्बन आना चाहिए, तीन। तो देखिए इसमें देखेंगे तो प्रोपेन का तीन यहाँ पे, तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, सी थ्री एच एट होता है, तो प्रोपेन का C three H eight formula होता है, ठीक है। अगला देखिए सोलह नंबर का कि अम्लीय लवण कौन सा है, यहाँ पे अम्लीय लवण बताना था। देखिए अम्लीय का मतलब होता है जिसमें एच प्लस होगा वो अम्लीय होता है, ठीक है, जिसमें एच होगा तो क्या होता है, अम्लीय होता है। तो यहाँ पे देखिए अम्ल मतलब एच किसके साथ है, तो इस सभी यौगिकों में देखेंगे तो एच इसके साथ में है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए सत्रह नंबर का F E two O three plus two A L, तो A L two O three plus two F E, यह अभिक्रिया किस प्रकार की है, पूछ रहा है सवाल में कि यह अभिक्रिया किस प्रकार की है। तो देखिए यहाँ पे आपका क्या है कि ए एल जो होता है, यहाँ पे एफ ई जो एल के साथ में ऑक्सीजन हो जाता है और एफ ई क्या हो रहा है, विस्थापित हो जा रहा है। तो एल टू ओ थ्री बन रहा है और टू एफ ई मतलब आयरन जो होता है विस्थापित हो रहा है। तो इसका मतलब ये कौन सा अभिक्रिया हो जाएगा, तो विस्थापित अभिक्रिया हो जाता है। कौन सा अभिक्रिया, विस्थापन अभिक्रिया होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, देखिए फ्रेंड्स ये आपको सैंतीस क्वेश्चन पंद्रह बीस मिनट में कंप्लीट करा देंगे। बस इस वीडियो को पंद्रह बीस मिनट देख लीजिए, एक भी रसायन विज्ञान का जो क्वेश्चन आएगा इन क्वेश्चनों से बाहर नहीं जाने वाला है, ठीक है। बस एक बार वीडियो को लास्ट तक जरूर देख लीजिएगा। अट्ठारह, एल्युमिनियम की सतह पर ऑक्सीजन परत बनना कहलाता है, यानी कि एल्युमिनियम की सतह पर यदि ऑक्सीजन की परत जमता है तो अभिक्रिया क्या कहलाती है, तो उस अभिक्रिया को कहते हैं एनोडिंग कहते हैं। क्या कहते हैं उसे, एनोडिंग। तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि एल्युमिनियम की परत पर यदि ऑक्सीजन की परत जमता है तो उसे एनोडिंग कहते हैं, ठीक है। इसे याद कैसे रखेंगे, देखिए ए है ना, ए से एनोडिंग याद रखिएगा, ठीक है। इस तरह करके आप याद कर सकते हैं। अगला देखिए उन्नीस नंबर का, एथिल एल्कोहल का आईयूपीएसी नाम आपको बताना है कि एथिल एल्कोहल का क्या आईयूपीएसी नाम क्या होता है। तो एथिल एल्कोहल का क्या होता है, तो एथेनॉल हो जाता है। क्या होता है, एथेनॉल। इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। और एथिल एल्कोहल का देखिए फार्मूला क्या होता है, C H three C H two O H होता है, ठीक है। C H three C H two O H होता है। तो इसका क्या होता है, ओ एच होने के कारण इसमें आल जुड़ जाएगा तो एथेनॉल हो जाता है, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का क्वेश्चन है, देखिए बीसवां नंबर का, क्षारीय विलयन का पीएच है। तो ये अभी आपको बताएं कि क्षारीय विलयन का जो पीएच मान होता है सात से अधिक होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सात रहता तो किसका बताते हैं, ये शुद्ध जल या उदासीन का पीएच मान सात होता है। सात से कम होने का मतलब ये अम्ल का होता है, लेकिन यहाँ पे आपका क्षार का पूछा है तो इसलिए इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए इक्कीस नंबर का, श्याम श्वेत फोटोग्राफी में प्रयुक्त होता है, यानी कि फोटोग्राफी में इसमें से जो यौगिक है कौन सा प्रयुक्त करते हैं, तो सीधे याद रखिएगा सिल्वर क्लोराइड प्रयोग किया जाता है, मतलब ए जी सी एल। तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखिए फ्रेंड जितने भी क्वेश्चन करा रहे हैं आप सिर्फ इसे एक बार सिर्फ देख लीजिए, देखे रहेंगे तो आपके सामने ऐसा क्वेश्चन आपको मिले तो तुरंत आप उसका आंसर लगा लेंगे, ठीक है। तो आपको कम से कम समय में यानी पंद्रह बीस मिनट में ये सभी क्वेश्चन आपको करा देंगे, ठीक है। देखिए आपका बाईस नंबर का सवाल क्या है कि कौन सा तत्व द्वितीय समूह का तत्व है, यानी दूसरे समूह का तत्व कौन सा है। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग लगाइएगा। यहाँ पे दिया है लिथियम और मैग्नीशियम दिया है, इसके साथ में आपका क्या दिया है, बेरिलियम दिया है, मतलब बोरान दिया है और सिलिकॉन दिया है। तो द्वितीय समूह में जो आता है वो आता है मैग्नीशियम। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा।
देखिए अगला प्रश्न आपका तेईस नंबर का कि संतृप्त हाइड्रोकार्बन में नहीं होता है। तो देखिए संतृप्त हाइड्रोकार्बन में जो होता है एकल बंध बनता है, ये सही होता है। संतृप्त हाइड्रोकार्बन में चतुष्फलकी संरचना भी होती है और कार्बन कार्बन के बीच में 109 अंश 28 मिनट का कोण भी बनता है। लेकिन संतृप्त हाइड्रोकार्बन में नहीं होता है तो संतृप्त हाइड्रोकार्बन में जो होता है डबल बॉन्ड नहीं बनता है कार्बन कार्बन के बीच में, इसलिए क्या हो जाएगा, इसका सही जवाब डी वाला होगा, इसलिए कि यहाँ पे नहीं पूछा है तो ये क्या हो जाएगा, ये असंतृप्त हाइड्रोकार्बन के अंतर्गत आता है। ठीक है, इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा। अगला देखिए आपका चौबीस नंबर का क्या है, निम्नलिखित में से एल्डिहाइड है। यहाँ पे एल्डिहाइड बताना है कि किसमें आपका एल्डिहाइड है। ठीक है, देखिए आपको एल्डिहाइड में पहले क्रियात्मक समूह पता होना चाहिए। तो एल्डिहाइड का जो क्रियात्मक समूह होता है सी एच ओ होता है, और एल्डिहाइड में आप क्या जोड़ते हैं तो सिर्फ अब अल जोड़ते हैं। क्या जोड़ते हैं, अल। तो देखिए अल किसके साथ में जोड़ा गया है, तो देखिए ये मेथेनॉल, इसमें आल जोड़ा गया है, एथेनॉल में जोड़ा गया है आल, जबकि मेथेनॉल में क्या जोड़ा गया अल। तो इसमें एल्डिहाइड किसके साथ में है, मेथेनल के साथ में है। तो इसका सही जो बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए पच्चीस नंबर का कि H two S O four के जलीय विलयन का पीएच मान होगा। ये H two S O four है क्या, तो देखिए यहाँ पे हाइड्रोजन उपस्थित होने के कारण ये एक अम्ल है। क्या है ये, अम्ल है, और अम्ल का पीएच मान हमेशा सात से कम होता है। तो देखिए यहाँ सात से कम दिया है तो इसका मतलब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अगला देखिए छब्बीस नंबर का, निम्नलिखित में से कौन सी धातु अम्ल से हाइड्रोजन विस्थापित नहीं करती है। देखिए यहाँ नहीं शब्द आ गया ना, तो अभी आपको बताए थे कि जो हाइड्रोजन से जितने भी तत्व ऊपर उपस्थित होते हैं हाइड्रोजन को विस्थापित करते हैं। तो अभी आपको स्टार्टिंग में बताया था ना कि इस तरह करके काना का मांगे, एल्युमिनियम जिंक आयरन मांगे, एच जी ए जी ऐसे बताए श्रेणी ना, तो उस क्रम को सक्रियता श्रेणी की याद रखेंगे। तो ये सवाल आप बता सकते हैं। तो देखिए हाइड्रोजन के जो ऊपर देखे होंगे तो आयरन हाइड्रोजन के ऊपर उपस्थित उपस्थित होता है, जिंक भी और मैग्नीशियम भी, ये सभी जो होते हैं हाइड्रोजन से ज़्यादा सक्रिय होते हैं। लेकिन यहाँ पे पूछा है कि कौन विस्थापित नहीं कर पाता है, तो कॉपर जो होता है हाइड्रोजन को विस्थापित नहीं कर सकता है। तो इसका सही जवाब डी वाला को क्यों नहीं कर सकता है, तो उसका मेन रीजन है कि इसकी जो कॉपर की सक्रियता श्रेणी है हाइड्रोजन की अपेक्षा कम है, इसीलिए उसको विस्थापित नहीं कर पाता है। ठीक है, अगला देखिए सत्ताईस नंबर का कि कौन सा कार्बनिक यौगिक असंतृप्त यौगिक है, इसमें से असंतृप्त बताना है। तो देखिए असंतृप्त में आपको क्या बताए थे, दो होता है, एक होता है एल्कीन, एल्कीन होता है, एक एल्काइन होता है, एल्काइन। ठीक है, ये दोनों क्या होते हैं, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन के अंतर्गत आते हैं। तो जिसमें आपका एल्काइन आइन जुड़ा हो या इन जुड़ा हो, वो क्या होता है, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन के अंतर्गत आते हैं। जैसे एथेन, एथेन क्या हो जाएगा, संतृप्त में आएगा, मेथेन क्या होगा, संतृप्त में, एथिल एल्कोहल क्या होगा, संतृप्त में आ जाएगा। लेकिन देखिए एथिलीन इन जुड़ा है इसमें ना, तो यहाँ पे इन जुड़ने होने के कारण क्या हो जाएगा, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन के अंतर्गत आ जाएगा। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए अट्ठाईस नंबर का कि जल को जीवाणु रहित बनाने के लिए उपयुक्त पदार्थ है। तो जल को जीवाणु रहित बनाने के लिए जल में विरंजक चूर्ण प्रयोग किया जाता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, जिसे यहाँ पे ब्लीचिंग पाउडर भी कहते हैं। विरंजक चूर्ण को ही क्या कहते हैं? Bleaching powder. देखिए इसका फार्मूला क्या होता है? C A O C L two, इसको जरूर याद रखिएगा। तो आप फार्मूला में धावन सोडा का फार्मूला, जैसे धावन सोडा का फार्मूला क्या होता है? N A two C O three dot ten H two O होता है। देखिए कभी कभी ऑप्शन में सिर्फ इतना ही मिलता है N A two C O three, ठीक है। तो आप देखिए पूरा फार्मूला याद रखिए, तो आपको ऑप्शन में N A two C O three dot ten H two O, तो ये धावन सोडा का है, या इसके अलावा ऑप्शन को सिर्फ केवल इतना ही मिलता है। इसके अलावा बेकिंग सोडा मतलब खाने वाला सोडा का फार्मूला होता है N A S C O three, याद रखिएगा, ठीक है। और फिटकरी का भी फार्मूला आप याद रख लीजिएगा ना। तो ये सभी जितने भी फार्मूला है एक बार जरूर ध्यान से देख के जाइएगा। यहाँ पे क्षारीय धातुएं होती हैं, तो क्षारीय धातुएं कौन सी होती है? तो आपका लिथियम हुआ, सोडियम हुआ, पोटेशियम, ये क्षारीय धातुएं होती हैं। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्नों को देखते हैं। देखिए आपका तीस नंबर का है कि क्षारक के साथ हल्दी का रंग कैसा होता है? तो हल्दी का रंग जो होता है क्षारक के साथ जो होता है भूरा लाल होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। इस प्रश्न को एक बार देख लीजिए कि क्षारक के साथ हल्दी का रंग कैसा हो जाता है, तो भूरा लाल होता है। अगला देखिए कि अम्लीय वर्षा के जल का संभावित पीएच मान होता है, यानी कि यहाँ याद रखिएगा कि जो अम्लीय वर्षा होता है उसका पीएच मान कितना होता है, तो उसका पीएच जो मान होता है पाँच दशमलव दो के करीब होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। तो अम्लीय वर्षा का जो पीएच मान होता है कितना होता है? पाँच दशमलव दो होता है, ठीक है, लगभग में पाँच दशमलव दो, पाँच दशमलव तीन इसी के आसपास होता है, ठीक है। तो ऑप्शन में जो नजर आए वो लगा दीजिएगा। अगला देखिए बत्तीस नंबर का एसिटल्डिहाइड का आईयूपीएसी नाम आपको बताना है कि जो एसिटल्डिहाइड होता है उसका आईयूपीएसी नाम क्या होता है। तो इसको याद रखिएगा कि एसिटल्डिहाइड। अब देखिए इसका पहचान करना भी बहुत सा सिंपल है। देखिए इसमें एल्डिहाइड, एल्डिहाइड में अभी आपको बताएं कि क्रियात्मक समूह सी एच ओ होता है, जिसमें क्या जोड़ा जाता है, अल जोड़ा जाता है, ठीक है। अब ऑप्शन में चलिए देखिए एथेनॉल हो गया, तो ये ऑप्शन तो हो नहीं सकता। प्रोपेनॉल आल जुड़ा है तो ये भी ऑप्शन नहीं हो सकता। या तो आपका मेथेनॉल होगा चाहे एथेनॉल होगा। एसिटल्डिहाइड में जो होता है आपका सिर्फ क्या होता है, एक कार्बन मतलब दो कार्बन आते हैं, मतलब इस तरह देखेंगे एसिटल्डिहाइड में क्या होता है आईयूपीएसी नाम, तो अल जोड़ा गया है ना, तो इसे एथेनॉल वाला आप लगाइएगा, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, इसको याद भी रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, बेकिंग पाउडर को गर्म करने से कौन सी गैस बाहर निकलती है? तो याद रखिएगा कि बेकिंग जब पाउडर को गर्म किया जाता है तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस बाहर निकलता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, क्षारक के साथ हल्दी का रंग होता है, ये दोबारा प्रश्न रिपीट हो गया, तो इसका सही जवाब क्या होगा? सी वाला भूरा लाल होगा।
अगला प्रश्न देखिए आप कि सल्फ्यूरिक अम्ल में अम्लीय हाइड्रोजन परमाणुओं की संख्या कितनी होती है? तो आप सल्फ्यूरिक अम्ल में अम्लीय हाइड्रोजन यानी हाइड्रोजन की संख्या पूछ रहा है। तो सल्फ्यूरिक अम्ल का फार्मूला क्या होता है? H two S O four होता है। इसमें हाइड्रोजन की संख्या कितना है? दो है। तो हाइड्रोजन की संख्या दो है तो इसका मतलब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए यूरेनियम क्या है? तो यूरेनियम जो होता है एक रेडियो एक्टिव तत्व होता है। इसका सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। यूरेनियम को यू से दिखाते हैं, ये ध्यान दीजिएगा ना, यूरेनियम को यू से, और ये क्या है? एक रेडियो एक्टिव तत्व है। अगला प्रश्न आपका है सैंतीस नंबर का, जो लास्ट प्रश्न एकदम है, और कमेंट में ये बस बताइए कि सैंतीस क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन आपके सही हुए, ठीक है, कमेंट बॉक्स जरूर लिखिएगा। सल्फर डाइऑक्साइड का जलीय विलयन होता है, तो एक चीज़ याद रखिएगा, सल्फर डाइऑक्साइड को एस ओ टू से दिखाते हैं। तो सल्फर डाइऑक्साइड का देखिए यहाँ पे सल्फर क्या है, एक अधातु है। तो यहाँ पे एक लाइन बताते हैं कि देखिए अधातु, अधातु के जो ऑक्साइड होते हैं वो क्या होते हैं, अम्लीय होते हैं। अधातु के ऑक्साइड क्या होते हैं, अम्लीय। यहाँ पे अधातु का ऑक्साइड पूछा मतलब सल्फर डाइऑक्साइड, तो ये अम्लीय होगा, तो इस प्रश्न का सही जवाब ए होगा। इसके साथ में आप याद रखिएगा कि जो धातु होता है, धातु का ऑक्साइड क्या होता है, तो क्षारीय होता है। धातु का ऑक्साइड जो बनेगा क्षारीय बनेगा, अधातु का जो ऑक्साइड बनता है अम्लीय बनता है। तो जितने भी प्रश्न आपको कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कराने का प्रयास किए हैं, इन सभी प्रश्नों को आप एक बार देख के बोर्ड के एग्जाम में बस चले जाइए। मैक्सिमम सवाल आपके सेम टू सेम जितने भी क्वेश्चन कराए इन्हीं सभी क्वेश्चन में से आपके सवाल आने वाले हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।